नवसकार आज हम लोग बात करेंगे ब्रिस्कति गरह के बारे में ब्रिस्कति पति गरह को अंग्रेजी में जप्टर प्लानेट के नाम से जना जाता है ब्रिस्कति गरह का वयास 142,984 एक किलु मीटर तक फैला हुआ है यह अपने अच्छ पर दस घंटे में एक चक्कर फूरी लगाता है अन्य गरहों में से सबसे पहले कम समय में यह अपने अच्छ पर गुंता है इससे पहले सबसे पहले गेलेलियों ने देखा गया एक महान तरिच्यान थे रस्पती गरह सुरिय की परिकर्मा पुरी एक परिकर्मा करने में लगभख बाड़ वर्स का समय लगाता है इसका एक उपगरह है जो बुद्ध गरह के बढ़ावर है उसका नाम है ग्यानी मीट यह सबसे अण्यगर् उपगरों मैसे सबसे बड़ा उपगर के लाम से जाना जाता है ब्रस्पती सूरिये से पाँच curt और हमारी सूरमंडल का सबसे बड़ा गरह है यह मुख्य रूप से एक गैस्पिंड है जिसका दरुमान सुर्य की हजा अरुए भाग के बढ़ा वर्त था सुर्मंडल में मौजूद अन्य साथ गरहों के कुल दरुमान का धाई गुना बढ़ा है बिरस्पति को सानी और अरुन वरुन के एक साथ गैसी गरह की रूप में वर्गी करित किया गया है इसे रात्री में भी देख सकते हैं इसे रात्री में चांद्रमा और सुक्र के बाद तिसरा नमर में इसी गरह को रात्री में देखा जा सकता है